Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम NEET application part two, answer key, OMR display और रिजल्ट के बारे में बात करेंगे। क्या ये डिले होंगे और अगर डिले होंगे तो ये कितना डिले होंगे, इन पर स्टे कब आ सकता है, इस विषय पर चर्चा करेंगे हम। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप M B B S, B D S admission के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो मैंने इसके बारे में बुक लिख दी है, जिसको आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.com से भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये 21 के लिए अपडेटेड है। इसमें मैंने counselling process, first round, second round, mop up round के बारे में अच्छी तरह से समझाया है। कौन से स्टेट में आप admission ले सकते हैं, उसका प्रोसेस क्या है, कब registration करना है, डॉक्यूमेंट्स, इसमें प्रीवियस ईयर की कट ऑफ, fees, इसके बारे में पूरी जानकारी दी गई है। सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि मैंने इसके बारे में चॉइस लिस्ट दी गई है, टॉप से लो के क्रम में कॉलेज भी दिए गए हैं, तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब बात करेंगे हम application form part two के बारे में, ओएमआर डिस्प्ले और रिजल्ट के बारे में। तो दोस्तों, ये सबको पता है कि री नीट के रिगार्डिंग सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल हो चुका है और इसके डायरी नंबर मिल चुके हैं। वो अभी पेंडिंग में है, उसकी अभी जल्द ही सुनवाई होगी, शायद आज हो सकती है। अगर ये केस सुप्रीम कोर्ट द्वारा एक्सेप्ट कर लिया जाता है तो केस नंबर अलॉट हो जाएंगे और आगे हियरिंग चलती रहेगी। तो इस कंडीशन में सुप्रीम कोर्ट द्वारा एनटीए को नेक्स्ट इवेंट यानी answer key, डिस्प्ले, रिजल्ट इन पर स्टे दिया जा सकता है, तो रिजल्ट डिले हो जाएगा इस कंडीशन में। लेकिन अगर ये केस सुप्रीम कोर्ट द्वारा फर्स्ट हियरिंग में ही डिसमिस कर दिया जाता है तो एनटीए द्वारा जल्दी ही answer key जारी की जाएगी और application form का पार्ट टू भी फिल करवाने के बाद रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो इसमें कोई डिले होने की पॉसिबिलिटी नहीं है इस कंडीशन में। तो अभी जो भी आ, ये इवेंट होगा एनटीए द्वारा, ये सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शन के अकॉर्डिंग ही होगा। तो अभी हमें वेट करना होगा माननीय सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन का, ये देखना होगा कि क्या होगा फर्स्ट हियरिंग में। तो इस विषय पर जो भी अपडेट होगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे साथ बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक आपसे लेते हैं विदा। जय हिंद।